हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। कल shiba inu की बात थी, आज baby doge की बात होगी कि baby doge की जो सप्लाई है क्या वो हमारे किसी काम की है, या वो कहते हैं ना हम जो करोड़पति वाला जो सपना देखते हैं क्या baby doge बना सकता है। देखिए साहब, करोड़पति जरूर बनाएगा, उसमें तो नो डाउट, दिल थाम के बैठिए, करोड़पति तो आप जरूर बनेंगे। लेकिन पहले थोड़ा सा डाटा दिखा देता हूं आपको, उसके बाद फिर अपने आप आप अंदाजा लगा लेना कि करोड़पति आप बनेंगे कब। मैं ये नहीं कहता कि नहीं बनेंगे, आप बिल्कुल बनेंगे, आपकी किस्मत में भी है करोड़पति बनना, लेकिन पहले डाटा देख लीजिए, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्योंकि अभी तक लोगों ने आपको इतना मून पे चढ़ा दिया कि वहां से आने के लिए किराया नहीं बचा कि अब मून से वापस कैसे आना है, क्योंकि हकीकत किसी ने ना दिखाई और ना आपने देखनी चाहिए। देखिए सारी कमी यही है कि आपने हकीकत को देखना ही नहीं चाहा। वो जैसा जैसा आपको दिखाते गए आप देखते गए, किसी ने कम से कम सवाल तो करना चाहिए था कि मेरे भाई ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन नहीं किया किसी ने भी। क्योंकि अगर ऐसा सवाल आप करते तो ये जितने यूट्यूबर्स आपको जो मून पे अभी तक पहुंचाते रहे वो आपको मून पे नहीं पहुंचाते, जमीन पे रखते आराम से और यहीं रह के आपको करोड़पति बनाते। लेकिन आपने ऐसे सवाल पूछे नहीं, इसलिए उन्होंने भी आपको मून पे पहुंचा दिया बगैर किसी के सोचे समझे। उन्होंने ये भी नहीं देखा कि आपकी जेब में किराए के लिए पैसे बचेंगे या नहीं बचेंगे, क्योंकि मून से वापस भी तो आना है। तो वहां उन्होंने पहुंचा तो दिया और वहीं ले जाके छोड़ दिया। लेकिन जो भी है मैं आपको फैक्ट ये बता रहा हूं और आप खुद अंदाजा लगाइए। देखिए मेरा मकसद कोई भी डराने का नहीं है, मेरा मकसद है आपको हकीकत से रूबरू कराना। डिसीजन आपको ही लेना है, आपको invest करना है कीजिए, नहीं करना है नहीं कीजिए। मैं तो आपको ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि आप जो invest कर रखा है उसे निकाल लो या जिन्होंने नहीं किया है वो कर लो। पैसा आपका है, लगाना आपको है, कहाँ लगाना है, कैसे लगाना है, डिसीजन आपका है। मेरा काम है केवल फैक्ट्स को सामने रखना। जो चीज़ हमारी सामने है हम उसी पे बात करेंगे। देखिए आगे क्या होगा वो तो बात की बात है, वो हम इसके सेकंड पार्ट में बात करेंगे। baby doge पर दो वीडियो आएंगे, क्योंकि एक वीडियो में फिर देखिए बहुत ज़्यादा नहीं हो पाता, क्योंकि वीडियो फिर बहुत लंबा हो जाता है, फिर सर बहुत लंबा हो जाता है। लेकिन क्या करें, टॉपिक ऐसा होता है कि उसको क्लियर भी करना जरूरी होता है। लेकिन इसको मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, तो एक पार्ट ये है, एक पार्ट और आएगा। लेकिन हाँ, अगर कोई भी नॉलेज जो मैं दे रहा हूं सही ना लगे तो डिसलाइक जरूर करना, और अगर अच्छा लगता है, लगता है कि मैंने सही नॉलेज दी है, मेहनत की है, तो हज़ार की जगह आज पंद्रह सौ। देखिए अब हज़ार तो आप लोगों के लिए आम बात हो गई, ये तो मुझे भी महसूस हो रहा है कि हज़ार का टारगेट लाइक का अब ये आम बात हो गई आप लोगों के लिए, तो उस टारगेट को अब बढ़ा के पंद्रह सौ टारगेट कर देते हैं लाइक का, अगर चीज़ सही लगती है तो। और अगर चीज़ सही नहीं लग रही आपको तो डिसलाइक करने में कोई कंजूसी मत करना, ठीक है। अब चलते हैं बोर्ड पर, अपना एक तरह से लैपटॉप।
Baby Doge Coin, ठीक है साहब, सबने खूब सुना है और सबकी जेबों में कॉइन्स भरे हुए हैं। सप्लाई इसकी कितनी है? 420 क्वाड्रिलियन, यही है ना? कोई भाई देखो अगर मिस्टेक हो कैलकुलेशन में तो प्लीज आप उसको हैंडल कर लीजिए थोड़ा सा। अगर बाई चांस हो जाता, बड़ी बड़ी भाई क्वाड्रिलियंस की कैलकुलेशन है, 19-20 हो जाए तो थोड़ा सा आप इसको हैंडल कर लेना। वैसे मैंने पूरी कोशिश की है कि कहीं कोई मिस्टेक ना हो, लेकिन फिर भी क्वाड्रिलियंस की क्या कहते हैं कैलकुलेशन है तो हो सकता है मे बी, और डाटा अप्रॉक्स में है थोड़ा, ठीक है। अब मैंने क्या करा, इस 420 क्वाड्रिलियन को ट्रिलियन में चेंज कर दिया, क्योंकि क्वाड्रिलियन नंबर बहुत बड़ा हो जाता है, तो मैंने क्या करा, इसको ट्रिलियन में चेंज कर दिया, ठीक है। तो हमारी जो मैक्सिमम टोटल सप्लाई है इसकी baby doge की, अगर 420 क्वाड्रिलियन को मैं अगर ट्रिलियन में चेंज करता हूं तो 4,20,000 ट्रिलियन हो जाता है, ठीक। समझते जाइए, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको एक एक चीज क्लियर हो जाएगी, वो कहते हैं शीशे की तरह, लेकिन इंपॉर्टेंट है, पूरा वीडियो देखिए। अब आ जाते हैं इसकी टोटल सप्लाई जो आज की डेट में है 2,31,943 ट्रिलियन, ठीक है, क्योंकि मैंने क्वाड्रिलियन को ट्रिलियन में चेंज कर दिया है। सर्कुलेशन में जो अभी फिलहाल है 1,15,113 ट्रिलियन, ये सब कॉइन्स हैं और ये डाटा मैंने कॉइन मार्केट कैप से लिया है, जो मैं आपको बहुत क्लियर क्लियर बता रहा हूं, ठीक है। तो मैंने क्वाड्रिलियन वाली चीज ट्रिलियन में चेंज कर दी, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं। अब आ जाते हैं इसकी बर्निंग पे, ठीक है। देखिए इसका दूसरा पार्ट आएगा, उसमें मैं दूसरी चीज बताऊंगा, आज केवल मैं केवल इसकी सप्लाई की बात कर रहा हूं। अब आ जाते हैं इसकी बर्निंग पे कि अगर इसकी बर्निंग हो तो कब तक और कैसे कैसे हो पाएगी, ठीक है। अब थोड़ा सा इधर आ जाइए, अगर एक सपोज कर लीजिए मैं एक ट्रिलियन पर डे बर्निंग करता हूं, एक ट्रिलियन पर डे, ठीक है, तो साल में कितना हुआ, साल में हमारे 365 दिन होते हैं, तो 365 ट्रिलियन हो गया, ठीक। भाई एक ट्रिलियन में पर डे अगर बर्न करता हूं, डेड वॉलेट में डालता हूं, तो इसका मतलब 365 दिन में अगर करूं तो 365 ट्रिलियन हमारा बर्न हो गया एक साल में। यही चीज मैं अगर 5 ट्रिलियन पर डे के हिसाब से बर्न करूं तो 365 दिन का होता है 1825 ट्रिलियन पर डे, ठीक है। कितना? 1825 ट्रिलियन पर ईयर, सॉरी, ठीक है। यानी कि अगर मैं 5 ट्रिलियन पर डे का बर्न करूं baby doge को तो 365 दिन होते हैं अपनी एक साल में, तो ये हुआ लगभग 1825 ट्रिलियन पर ईयर। ये हो गया एक दिन का और 5 दिन का। अब आ जाते हैं इधर, चार सौ बीस, चार लाख बीस हजार ट्रिलियन, ठीक है साहब, यही थी ना हमारी टोटल सप्लाई, चार लाख बीस हजार ट्रिलियन। इसको हमने पर डे पर ईयर के हिसाब से डिवाइड कर दिया। हमने एक साल में तीन सौ पैंसठ ट्रिलियन ही तो बर्न किया, क्योंकि एक ट्रिलियन हमने एक दिन में बर्न किया था, तो तीन सौ पैंसठ मतलब तीन सौ पैंसठ ट्रिलियन, तो ये हो गया हमारा एक साल का बर्निंग तीन सौ पैंसठ ट्रिलियन पर ईयर। और ये था हमारा टोटल सप्लाई जो चार सौ, चार लाख बीस हजार ट्रिलियन है। कितना साल निकल के आया साहब, ये देख लीजिए साहब, ग्यारह सौ पचास साल, यानी कि चार सौ बीस, ओ सॉरी, चार लाख बीस हजार ट्रिलियन को बर्न करने में एक हजार एक सौ पचास साल लगेंगे। कौन से वैद्य की या कौन से हकीम की दवाई खाओगे साहब इतना जिंदा रहने के लिए? ऐसा तो कोई मुझे लगता है कि अपनी जमीन पे कोई हकीम भी नहीं है जो इतने साल हमें जिंदा रखेगा। कितना? एक हजार एक सौ पचास साल। ये हो गया कितना? अगर एक ट्रिलियन पर डे बर्न करते हैं baby doge को, तो वो भी मैंने क्या किया था, ये टोटल सप्लाई जो चार सौ बीस क्वाड्रिलियन थी, ठीक है, उसको किया। अब मैं चलो इसको मार देता हूं गोली, मैं इस पे बात ही नहीं करता, ये तो ऐसे लग रहा है कि बहुत ज्यादा हो गया यार, ठीक है। अब मैं बात करता हूं जो टोटल सप्लाई अभी अवेलेबल है, यानी कि दो लाख इकतीस हजार नौ सौ तैंतालीस। हम इस पे बात करते हैं, चार सौ बीस को हटाओ, इसको हटा दो यार, बहुत ज्यादा लग रहा है, ठीक है, हटा दिया। तो दो लाख इकतीस हजार नौ सौ तैंतालीस ट्रिलियन पर डे, वही अपना तीन सौ पैंसठ पर ईयर का हो गया। मैं ईयर और लिख देता हूं जिससे कि आपको वो चीज क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो तीन सौ पैंसठ ट्रिलियन हो गया, वही हम पर डे अगर वन ट्रिलियन करते हैं तो, और एक साल में तीन सौ पैंसठ होते हैं दिन, तो तीन सौ पैंसठ ट्रिलियन हो गया। और ये हमारा हो गया टोटल सप्लाई दो लाख इकतीस हजार नौ सौ तैंतालीस ट्रिलियन। इसके लिए भी भाई साहब आपको छह सौ पैंतीस साल जिंदा रहना पड़ेगा। कैसे रहोगे भाई? मुझे लगता है कि इसके लिए कम से कम सात जन्म आपको लेने पड़ेंगे, तब जाके baby doge वहीं रहेगा, baby doge आपको जो है बर्निंग करता हुआ मिलेगा। यानी तब तक आप सात जन्म ले चुके होगे, लेकिन baby doge अपनी वही रफ्तार में बर्निंग करता हुआ मिलेगा। ठीक है साहब, चलो आगे आ जाते हैं। एक और आपको डाटा देता हूं, पांच ट्रिलियन पर डे के हिसाब से, वो तो मैंने अब तक बताया आपको एक ट्रिलियन पर डे के हिसाब से, ठीक है। अब मैं कहता हूं मैं पांच ट्रिलियन पर डे करता हूं, तो तीन सौ पैंसठ दिन में हमारा कितना हो रहा था, अठारह सौ पच्चीस ट्रिलियन, यानी कि अठारह सौ पच्चीस ट्रिलियन एक साल में हम बर्निंग कर रहे हैं। अगर हम पांच ट्रिलियन पर डे करें तो कितना डाटा निकलेगा साहब? मैं अभी भी इसी की बात कर रहा हूं, टोटल सप्लाई की अपनी दो लाख इकतीस हजार नौ सौ तैंतालीस ट्रिलियन, और एक साल में हमारा कितना हुआ, ईयर, 1825 ट्रिलियन, ठीक है। मैं 5 ट्रिलियन पर डे पे आ गया। ये, ये तो था 1 ट्रिलियन के हिसाब से, मैं यार ये तो बहुत कम लग रहा है, मैंने चलो 5 ट्रिलियन का कर दिया, 5 ट्रिलियन पर डे के हिसाब से बर्न कर दिया, तो एक साल में 1825 ट्रिलियन हुआ। अब मैंने इसको डिवाइड किया, कितना आया भाई साहब? अभी भी 127 साल चाहिए। कब? जब हम एक साल में 1825 ट्रिलियन बर्न करें तब, तब भी हमें 127 साल चाहिए। किसके लिए? इस अमाउंट के लिए। इसके लिए मैंने इसको बिल्कुल अभी खारिज कर दिया ये 420 क्वाड्रिलियन को। अगर ये इसका कैलकुलेशन निकालेंगे तो इस हिसाब से आप खुद निकाल लीजिएगा, ये अमाउंट, ये जो सालें हैं और बढ़ती जाएंगी, ये कम नहीं होंगी और बढ़ जाएंगी। ये तो मैंने ये मान लीजिए आधा निकाला, इसका आधा ही हो गया लगभग, तो ये 127 ही गए, ये लगभग जो है दो सौ, दो सौ पचास के यानी ढाई सौ साल के आसपास हो जाएगा। अगर मैं 420 क्वाड्रिलियन का निकालता हूं तो, तो ये हो जाएगा 250 साल के आसपास। तो साहब ये है 5 ट्रिलियन पर डे के हिसाब से अगर मैं निकालता हूं तो भी आपको 127 साल चाहिए। अब इधर आ जाते हैं, एक डाटा और देता हूं, बहुत ज्यादा कर देते हैं यार, हमें ये भी एक, एक ट्रिलियन दो ट्रिलियन भी रोज का कम लग रहा है। चलो हमने क्या करा, 25 ट्रिलियन पर डे का कर दिया। कितना? 25 ट्रिलियन पर डे, यानी तो एक साल में कितना हुआ? 9125 ट्रिलियन। कितना हुआ ना? 365 दिन होते हैं एक साल में, और हम 25 ट्रिलियन पर डे बर्न करना है, तो एक साल में कितना बर्न किया हमने? 9125 ट्रिलियन baby doge को बर्न किया, ठीक है। तो अब हम फिर उसी बात है, टोटल सप्लाई, हमारी जो टोटल सप्लाई है 2,31,943 ट्रिलियन। हमने एक साल में कितना बर्न किया? 9125 ट्रिलियन। कितना आया भाई साहब? अभी भी लगभग आपको 26 साल चाहिए जब हम 25 ट्रिलियन पर डे बर्न करें तो। 25 ट्रिलियन तो बहुत ज्यादा हो गया, हम कितना अभी कर रहे हैं बर्न? 2 मिलियन, 5 मिलियन, 50 मिलियन, मिलियन में, और मैं बर्न कर रहा हूं 25 ट्रिलियन पर डे का, तब जाके कितना आया? फिर भी 26 साल चाहिए। तो साहब मुझे तो बताते बताते पसीना आ गया। <laughs> अब आप देख लीजिए कि आपको 7 जन्म बाद लेना है, अगर इसमें करोड़पति बनना है तो आप देख लीजिए भाई, मैंने तो आपके सामने वो डाटा रख दिया जो फैक्ट है, क्योंकि ये जो 2 दिन में 5 दिन में साहब हमने 20 मिलियन बर्न कर दिया, हमने 20 में 25-30 मिलियन और बर्न कर दिया, कितने में? 2 दिन में, 4 दिन में। और मैं तो आपको पर डे का डाटा दे रहा हूं, अगर पर डे एक दिन में 1 ट्रिलियन होता है तो कितने साल चाहिए, 5 ट्रिलियन होता है तो कितने साल चाहिए, और 25 ट्रिलियन होता है पर डे तो कितने साल चाहिए। मैंने ट्रिलियन के हिसाब से आपको हिसाब लगा के दिया है, और वहां जो ट्वीट आते हैं वो आते हैं मिलियंस के हिसाब से। तो आप अंदाजा खुद लगा सकते हैं कि baby doge आपको कितने साल में करोड़पति बनाएगा।
रही बात इसकी कि आगे इसमें क्या हो सकता है, चलो वो तो मैं आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में बताऊंगा। अब हम कल जो बात कर रहे थे, हाँ इधर है, shiba inu में कितना था, 589 ट्रिलियन। हम उसके लिए ही 10 साल और 25 साल की बात कर रहे हैं क्या 589 ट्रिलियन, ओनली 589 ट्रिलियन, 1000 पूरा भी नहीं है। और यहां कितना कितना है टोटल सप्लाई, 2,31,943 ट्रिलियन। shiba inu कितना था, 589 ट्रिलियन। तो बताइए, जब shiba inu का अभी कुछ अता पता नहीं चल रहा है कि वो एक रुपए पे कब पहुंचेगा, तो ये कैसे माने कहां पहुंचेगा। तो मेरे भाई ये जो बड़े-बड़े लोग हैं जो ट्वीट करते हैं ना, उनके ट्वीट्स पे मत जाइए, क्योंकि वो ट्वीट केवल वो अपने हिसाब से करते हैं, अपने मतलब के लिए करते हैं। आप ये फैक्ट्स एंड फिगर खुद देखिए। और जो लोग रोज मून पे आपको ले जा ले जाके पहुंचा रहे हैं और वहां ले जाके छोड़ देते हैं, उनसे भी ये क्वेश्चन कीजिए, मेरे भाई कितने दिन में बनाओगे ये तो बताओ करोड़पति। मैंने तो आपको फैक्ट्स एंड फिगर रख दिए। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो लाइक तो आज 1500 बनते हैं, नहीं अच्छी लगे तो डिसलाइक मारिए, नो प्रॉब्लम। बाकी इसका एक पार्ट और भी आएगा, उसको भी जरूर देखिएगा। अभी ये एक ही पार्ट है जो मैंने आपके सामने बर्निंग को लेके इसका थोड़ा सा रखा है सामने। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइए। बाकी फिर मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।